Hello everyone, I am Aditi and welcome back to Ravi Aditi classes. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो लेक्चर में मैं आपको मेजर कंपनीज़ की सीईओ के बारे में बताने वाली हूँ, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए। तो फ्रेंड्स, जो ये लिस्ट है ये मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री तक अपडेटेड है, तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें बिना स्किप किए हुए, क्योंकि इस वीडियो से आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिलने वाली है। इस वीडियो लेक्चर में मैं आपको इंपॉर्टेंट जो कंपनीज़ हैं उनके सीईओ के बारे में तो बताऊंगी ही बताऊंगी, उसके अलावा हम उस कंपनी से रिलेटेड जितनी भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन बन सकती है जो कि आपके लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट रह सकती है, वो सारी इन्फॉर्मेशन भी डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप करे हुए एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं हमारी आज की वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who has become the new CEO of YouTube? Right answer है इस क्वेश्चन का option number C, Neal Mohan. तो फ्रेंड्स, जो नील मोहन है ये यूट्यूब के नए सीईओ बन गए हैं, ये आपको पता होना चाहिए। अगर वही बात करें यूट्यूब की, तो यूट्यूब एक क्या है, वीडियो स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म है। अगर बात करें कि इसकी एस्टेब्लिशमेंट कब हुई थी, तो वो हुई थी फोर्टीन फरवरी टू थाउजेंड फाइव को। और अगर बात करें यूट्यूब के फाउंडर्स की, तो वो कौन-कौन हैं, चाड हर्ले, स्टीव चैन और जावेद करीम। अगर वहीं बात करें यूट्यूब के हेडक्वार्टर्स की, तो ये कैलिफोर्निया यूएसए में है, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who is the present CEO of Google? Right answer है इस क्वेश्चन का option number A, Sundar Pichai. तो फ्रेंड्स, जो सुंदर पिचाई हैं ये वर्तमान में गूगल के सीईओ हैं। अगर वहीं बात करें गूगल की, तो Google is the world's largest search engine. अगर इसकी बात करें कि एस्टेब्लिशमेंट कब हुई थी गूगल की, तो ये हुई थी फोर्थ सितंबर नाइनटीन नाइन्टी एट को। फाउंडर्स हैं इसके सर्जी ब्रिन और लैरी पेज। अगर वहीं बात करें गूगल के हेडक्वार्टर्स की, तो ये कैलिफोर्निया यूएसए में है। और गूगल की पेरेंट कंपनी के बारे में भी आपको पता होना चाहिए, वो है अल्फ़ाबेट इंक। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, who is the present CEO of Amazon? Right answer है इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी। तो फ्रेंड्स, एंडी जैसी जो हैं ये अमेजोन के वर्तमान में सीईओ हैं। और अगर वहीं बात करें अमेजोन की, तो जो अमेजोन है ये ई कॉमर्स कंपनी है जिसकी एस्टेब्लिशमेंट हुई थी फिफ्थ जुलाई नाइनटीन नाइन्टी फोर को। और फाउंडर कौन है, जेफ बेजोस। और अगर वहीं बात करें अमेजोन के हेडक्वार्टर्स की, तो ये है वॉशिंगटन यूएसए में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who has become the new CEO of NITI Aayog? तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि नीति आयोग के नए सीईओ कौन बन गए हैं। राइट आंसर है इस क्वेश्चन का option number A, B V R Subrahmanyam. B V R Subrahmanyam जो है ये नीति आयोग के नए सीईओ हैं। अगर वहीं बात करें नीति आयोग की, तो नीति आयोग की फुल फॉर्म है national institution for transforming India. अगर वहीं बात करें इसकी एस्टेब्लिशमेंट की, तो ये हुई थी फर्स्ट जनवरी 2015 में। और हेडक्वार्टर कहाँ पे है नीति आयोग के, न्यू दिल्ली में। और वर्तमान में जो चेयरमैन है नीति आयोग के, वो हैं हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी। और वाइस प्रेसिडेंट कौन है नीति आयोग का, सुमन के बेरी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the present CEO of Microsoft? Right answer है इस क्वेश्चन का option number A Satya Nadella. तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा आपके एग्जाम में। कई बार एग्जाम में ये क्वेश्चन डायरेक्ट ही पूछ लिया जाता है कि माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ कौन है, तो आपको याद होना चाहिए कि सत्य नडेला जो है ये माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ हैं। अगर वहीं बात करें माइक्रोसॉफ्ट की तो माइक्रोसॉफ्ट जो है इसकी एस्टेब्लिशमेंट हुई थी 26 नवंबर 1976 को। अगर वहीं बात करें कि इनके फाउंडर्स कौन हैं तो वो हैं बिल गेट्स और पॉल एलन। हेडक्वार्टर कहाँ पे है माइक्रोसॉफ्ट के? वॉशिंगटन यूएसए में। नेक्स्ट है, who is the present CEO of multinational technology company Apple? Right answer है इस क्वेश्चन का option number C Tim Cook. तो फ्रेंड्स जो टिम कुक हैं ये एप्पल के सीईओ हैं। और अगर बात करें एप्पल की एस्टेब्लिशमेंट की तो ये हुई थी फर्स्ट अप्रैल 1976 को। फाउंडर कौन है इसके? स्टीव जॉब्स। और हेडक्वार्टर कहाँ पे है? कैलिफोर्निया यूएसए में। नेक्स्ट है हमारा, who is the present CEO of multinational computer software company Adobe? Right answer है इस क्वेश्चन का option number option number C इसका राइट आंसर है शांतनु नारायण। तो फ्रेंड्स शांतनु नारायण जो है ये इस वक्त सीईओ हैं किस कंपनी के? एडोब के, ठीक है। अगर वहीं बात करें एडोब की तो ये एक मल्टीनेशनल कंप्यूटर सॉफ्टवेयर कंपनी है जिसकी एस्टेब्लिशमेंट हुई थी दिसंबर 1982 को और हेडक्वार्टर्स इसके हैं कैलिफोर्निया यूएसए में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who is the present CEO of Ola cabs? Right answer है इस क्वेश्चन का option number A Bhavish Aggarwal. Friend जो भाविश अग्रवाल हैं ये ओला कैब्स के वर्तमान में सीईओ हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। तो ओला कैब की एस्टेब्लिशमेंट हुई थी दिसंबर थ्री को 2010 में और हेडक्वार्टर इसके कहाँ पे है? बेंगलुरु में। नेक्स्ट है हमारा, who is the present CEO of Meta? Right answer हो जाएगा इस क्वेश्चन का option number A Mark Zuckerberg. तो फ्रेंड मार्क जुकरबर्ग जो हैं ये मेटा के सीईओ हैं और ये फेसबुक का नया नाम कर दिया गया है मेटा, ये भी आपको पता होना चाहिए। अगर वहीं बात करें मेटा की तो एस्टेब्लिशमेंट हुई थी फेब 2004 में, हेडक्वार्टर्स इसके हैं कैलिफोर्निया यूएसए में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the present CEO of Twitter? Right answer है इस क्वेश्चन का option number D Elon Musk. तो फ्रेंड जो एलन मस्क हैं ये वर्तमान में ट्विटर के सीईओ हैं। ट्विटर की बात हुई है तो एस्टेब्लिशमेंट हुई थी इसकी 21 मार्च 2006 में, हेडक्वार्टर्स इसके हैं कैलिफोर्निया यूएसए में। नेक्स्ट है, who is the present CEO of Dell? Right answer है इस क्वेश्चन का option number D Michael Schulte Dell. तो फ्रेंड्स माइकल शाउल डेल जो हैं ये वर्तमान में सीईओ हैं डेल के। अगर बात करें इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की तो एस्टेब्लिशमेंट हुई थी इसकी फरवरी फर्स्ट को 1984 में और फाउंडर कौन है? माइकल डेल ही हैं फाउंडर भी इसके। और हेडक्वार्टर्स कहाँ पे है इसकी? टेक्सास यूएसए में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है who is the present CEO of remote conferencing service company Zoom app? तो इस क्वेश्चन का option number B Eric Yuan. Friend जो एरिक सोआन है ये जूम ऐप के सीईओ हैं। अगर वहीं बात करें की एस्टेब्लिशमेंट की तो ये हुई थी ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल 2011 में। फाउंडर कौन है? एरिक जुआन और हेडक्वार्टर है इसके कैलिफोर्निया यूएसए में। नेक्स्ट है who is the present CEO of Reliance Industries Limited? Right answer है इस क्वेश्चन का option number A Mukesh Ambani. तो फ्रेंड जो मुकेश अंबानी है ये प्रेजेंट सीईओ है रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के। अगर यहीं बात करें इसकी एस्टेब्लिशमेंट की तो ये हुई थी ट्वेंटी एथ मई 1973 में और फाउंडर कौन है? धीरूभाई अंबानी और इसके हेडक्वार्टर्स हैं मुंबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has become the new CEO of multinational company Adidas? Right answer है इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी। तो friends option number C right answer है ब्योन ब्योन गुल्डन जो हैं ये सीईओ हैं किसके? एडिडास के। अगर वहीं बात करें कि ये कब एस्टेब्लिश्ड हुआ था तो जुलाई 1924 को हुआ था। फाउंडर कौन है? एडोल्फ डेस्लर और हेडक्वार्टर्स इसके कहाँ पे हैं? तो हेडक्वार्टर्स है इसके हर्जोजेनाराज जर्मनी में। नेक्स्ट है who is the present CEO of multinational company Amway? Right answer है इस क्वेश्चन का option number C Milind Pant. तो फ्रेंड जो मिलिंद पंत हैं ये सीईओ हैं किसके? एमवे के, ठीक है। एस्टेब्लिशमेंट हुई थी इसकी नाइन्थ नवंबर 1959 को और हेडक्वार्टर्स हैं इसके यूएसए में। नेक्स्ट क्वेश्चन है who is the present CEO of multinational technology company HP, जिसका की फुल फॉर्म है हेवलेट पैकर्ड। राइट आंसर है इस क्वेश्चन का option number C Enrique Lores. तो फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। तो इसकी एस्टेब्लिशमेंट हुई थी फर्स्ट जैन 1939 को, हेडक्वार्टर्स इसके हैं कैलिफोर्निया यूएसए में। नेक्स्ट है who is the present CEO of footwear manufacturer Bata? Right answer है इस क्वेश्चन का option number D Sandeep Kataria. तो फ्रेंड जो संदीप कटारिया हैं ये सीईओ हैं बाटा के। अगर बात करें इसके हेडक्वार्टर की तो ये है लोसाने स्विट्जरलैंड में। नेक्स्ट है who is the present CEO of global internet services company Yahoo? Right answer है इस क्वेश्चन का option number A Jim Lanzone. तो फ्रेंड जो जिम लैंजोन है ये याहू के सीईओ हैं वर्तमान में। अगर वहीं बात करें इसके हेडक्वार्टर्स की तो ये हैं कैलिफोर्निया यूएसए में और एस्टेब्लिशमेंट हुई थी इसकी जनवरी 1994 में। नेक्स्ट है who is the new CEO of PepsiCo? Right answer है इस क्वेश्चन का option number B Ramon Laguarta. तो फ्रेंड्स जो रेमन लगवाटा हैं ये नए सीईओ बन गए हैं पेप्सिको के। अगर वहीं बात करें इसकी एस्टेब्लिशमेंट की तो ये हुई थी 1965 में और इसके फाउंडर हैं कालेब ब्रैडम और हेडक्वार्टर्स हैं इसके न्यूयॉर्क यूएसए में। नेक्स्ट है who is the present CEO of Indian e commerce company Flipkart? Right answer है इस क्वेश्चन का option number A Kalyan Krishnamurthy. तो फ्रेंड्स कल्याण कृष्णमूर्ति जो हैं ये प्रेजेंट में सीईओ हैं किसके? फ्लिपकार्ट के। अगर वहीं बात करें फ्लिपकार्ट की तो इसके फाउंडर्स हैं सचिन बंसल और बिनी बंसल और हेडक्वार्टर्स इसके हैं बेंगलोर में और पेरेंट कंपनी कौन सी है? वॉलमार्ट।
नेक्स्ट है who is the present CEO of Indian technology company Wipro? Right answer है इस क्वेश्चन का option number D Thierry Delaporte. तो फ्रेंड्स थेरी डेलपोर्ट जो हैं ये विप्रो के सीईओ हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। तो विप्रो की एस्टेब्लिशमेंट हुई थी 1945 में। फाउंडर हैं अजीम प्रेमजी और हेडक्वार्टर्स हैं इसकी बेंगलोर में। नेक्स्ट है who is the present CEO of multinational company Tesla Motors? Right answer है इस क्वेश्चन का option number A Elon Musk. तो फ्रेंड जो एलन मस्क हैं ये टेस्ला मोटर्स के सीईओ हैं। अगर बात करें टेस्ला टेस्ला मोटर्स की तो एस्टेब्लिशमेंट हुई थी 2003 में और हेडक्वार्टर्स हैं इसके कैलिफोर्निया यूएसए में। नेक्स्ट है who is the present CEO of Harley Davidson? Right answer है इस क्वेश्चन का option number C Jochen Zeitz. तो फ्रेंड जोचेन जिट्स जो हैं ये सीईओ हैं किसके? हार्ले डेविडसन के। ठीक है, एस्टेब्लिशमेंट देख लेते हैं तो 1903 में हुई थी। हेडक्वार्टर्स इसके हैं विस्कॉन्सिन यूएसए में। क्वेश्चन है हमारा who is the present CEO of McDonald? Right answer है इस क्वेश्चन का option number D Chris Kempczinski. तो फ्रेंड्स क्रिस कैम्पकिंस्की जो हैं ये मैकडोनाल्ड के सीईओ हैं। अगर वहीं बात करें कि इसकी एस्टेब्लिशमेंट कब हुई थी तो वो हुई थी 15 अप्रैल 1955 में और हेडक्वार्टर्स इसके हैं शिकागो यूएसए में। नेक्स्ट है who is the CEO of Air India? Right answer है इस क्वेश्चन का option number C Campbell Wilson. Campbell Wilson जो है ये सीईओ हैं किसके? एयर इंडिया के। एयर इंडिया की बात हुई है तो इसकी एस्टेब्लिशमेंट हुई थी 15 अक्टूबर 1932 को। हेडक्वार्टर्स इसके हैं न्यू दिल्ली में और चेयरमैन कौन है? नटराजन चंद्रशेखरन। नेक्स्ट क्वेश्चन है who is the current CEO of Uber company? Right answer है इस क्वेश्चन का option number B Dara Khosrowshahi. तो दारा खोसरो शाही जो हैं ये करंट में सीईओ हैं उबर कंपनी के। अगर वहीं बात करें इसकी एस्टेब्लिशमेंट की तो ये हुई थी मार्च 2009 में। हेडक्वार्टर इसके हैं सैन फ्रांसिस्को में यूएसए में। ठीक है, नेक्स्ट है who is the present CEO of Walmart the world's largest retail company? Right answer है इस क्वेश्चन का option number D Doug McMillon. तो डॉग मैकमिलन जो हैं ये दुनिया की सबसे बड़ी रिटेल कंपनी वॉलमार्ट के वर्तमान में सीईओ हैं। अगर वही बात करें इसकी एस्टेब्लिशमेंट की तो ये हुई थी सेकेंड जुलाई 1962 को और फाउंडर हैं इसके फाउंडर हैं इसके सैम वॉल्टन और हेडक्वार्टर्स इसके हैं बेंटनविले अरकानसस यूएसए में। नेक्स्ट है who is the present CEO of technology company Intel? Right answer है इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए। तो फ्रेंड जो पैट्रिक गैलसिंग पैट्रिक जेलसिंगर हैं ये हैं ये इंटेल के सीईओ हैं। और अगर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं तो इसकी एस्टेब्लिशमेंट हुई थी 18 जुलाई 1968 में। हेडक्वार्टर्स इसके हैं कैलिफोर्निया यूएसए में। और अगर हम वही बात करें इसके फाउंडर्स की तो वो कौन है? गॉर्डन मूर और रॉबर्ट नॉयस।
नेक्स्ट है who has become the new CEO of Data Security Council of India, जिसकी की शॉर्ट फॉर्म है DSCI। Right answer है इस क्वेश्चन का option number A, Vinayak Godse. तो फ्रेंड जो विनायक गोडसे हैं ये भारतीय डेटा सुरक्षा परिषद के नए सीईओ बने हैं। अगर वहीं बात करें इसकी एस्टेब्लिशमेंट की तो ये हुई थी 2008 को, ठीक है। हेडक्वार्टर्स इसके हैं नोएडा उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट है who has become the new CEO of Britannia industry. Right answer है इस क्वेश्चन का option number B, Rajneet Kohli. Important points देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज़ की जो एस्टेब्लिशमेंट हुई थी ये हुई थी 1892 में। हेडक्वार्टर्स इसके हैं बेंगलुरु में। नेक्स्ट है which Indian has been appointed as a new CEO of Starbucks coffee company. Right answer है इस क्वेश्चन का option number D, Laxman Narasimha Narasimhan. तो फ्रेंड्स लक्ष्मण नरसिम्हन जो हैं ये स्टारबक्स के नए सीईओ बने हैं। और अगर हम वहीं बात करें स्टारबक्स की तो इसकी एस्टेब्लिशमेंट हुई थी थर्टीन मार्च 1971 में। हेडक्वार्टर्स कहाँ पे हैं? वॉशिंगटन यूएसए में। फ्रेंड्स जो मैं आपको इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बता रही हूँ इस वीडियो में, ये भी आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है, क्योंकि कई बार इनमें से भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो आपको ये सारी वीडियो प्रॉपर ढंग से पूरी कंप्लीट देखनी है बिना स्किप करे हुए। और लास्ट में मैं आपसे टू क्वेश्चन का टेस्ट भी लेने वाली हूँ। उस क्वेश्चन का आंसर आपने मुझे कंप्लीट वीडियो देखने के बाद ज़रूर देने हैं। मैं आप सभी के आंसर ज़रूर चेक करूँगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Who has become the new CEO of American Express Banking Corporation India, multinational company related to payment services? Right answer है इस क्वेश्चन का option number C, Sanjay Khanna. तो फ्रेंड्स संजय खन्ना बन गए हैं न्यू सीईओ। हेडक्वार्टर्स हैं इसके न्यूयॉर्क यूएसए में। नेक्स्ट है who is the present CEO of messaging app WhatsApp. तो व्हाट्सएप के नए सीईओ कौन है? राइट आंसर है इस क्वेश्चन का option number B, Bill Cathcart. तो बिल कैथर्ट जो हैं ये व्हाट्सएप के सीईओ हैं। अगर वहीं बात करें व्हाट्सएप की एस्टेब्लिशमेंट की तो ये 2009 में हुई थी। हेडक्वार्टर्स इसके हैं कैलिफोर्निया यूएसए में। और फाउंडर की बात करें तो कौन है इनका फाउंडर? जॉन कॉम, ठीक है। नेक्स्ट है who is the present CEO of business social network service company LinkedIn. LinkedIn. Right answer है इस क्वेश्चन का option number D, Ryan Roslansky. तो रियान रोसलैंस्की जो हैं ये इसके सीईओ हैं किसके? लिंक्डइन के, ठीक है। अगर वहीं बात करें इसकी एस्टेब्लिशमेंट की तो ये हुई थी 28 दिसंबर 2002 में। और हेडक्वार्टर्स कहाँ पे हैं इसकी? तो हेडक्वार्टर्स हैं इसके सनीवेल यूएसए में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा who is the present CEO of Coca Cola company. Right answer है इस क्वेश्चन का option number A, James Quincey. तो जेम्स क्विंसी जो हैं ये कोका कोला कंपनी के सीईओ हैं। अगर वहीं बात करें इसकी एस्टेब्लिशमेंट की तो ये हुई थी एट मई 1886 को। और फाउंडर हैं इसके ग्रेग कैंडलर। और हेडक्वार्टर इसके कहाँ पे हैं? अटलांटा यूएसए में।
नेक्स्ट है who is the present CEO of telecom company Vodafone and Idea? Right answer है इस क्वेश्चन का option number A Akshay Mundra. तो फ्रेंड्स अक्षय मुंद्रा जो है ये वोडाफोन एंड आइडिया के वर्तमान में सीईओ हैं। अगर वही बात करें हम वोडाफोन आइडिया के फाउंडर की तो वो है कुमार मंगलम बिरला की और एस्टेब्लिशमेंट हुई थी इसकी थर्टी फर्स्ट अगस्त 2018 को। हेडक्वार्टर्स है मुंबई में। नेक्स्ट है who is the present CEO of Paytm? Right answer है इस क्वेश्चन का option number D Vijay Shekhar Sharma. तो फ्रेंड्स विजय शेखर शर्मा जो हैं ये सीईओ हैं किसके? पेटीएम के। अगर वहीं बात करें कि पेटीएम की एस्टेब्लिशमेंट कब हुई थी तो ये हुई थी 2010 में। फाउंडर हैं इसके विजय शेखर शर्मा और हेडक्वार्टर हैं इसके नोएडा उत्तर प्रदेश में। Next question, who is the current CEO of Indian telecom company Airtel? Right answer है इस क्वेश्चन का option number A Gopal Vittal. Friends Gopal Vittal जो हैं ये इंडियन टेलीकॉम कंपनी एयरटेल के सीईओ हैं। वहीं बात करें एयरटेल के फाउंडर की तो ये हैं सुनील भारती मित्तल और अगर हेडक्वार्टर्स की बात करें तो ये न्यू दिल्ली में है और एस्टेब्लिशमेंट हुई थी इसकी सेवन जुलाई 1995 में। नेक्स्ट है who is the present CEO Bharat Sanchar Nigam limited यानी कि बीएसएनएल। बीएसएनएल के प्रेजेंट में सीईओ कौन है? राइट आंसर है इस क्वेश्चन का option number B Praveen Kumar Purwar. तो फ्रेंड्स प्रवीण कुमार जो पुरवार हैं ये सीईओ हैं किसके? बीएसएनएल के। और अगर हम वही बात करें बीएसएनएल के हेडक्वार्टर्स की तो ये न्यू दिल्ली में है और इसकी एस्टेब्लिशमेंट हुई थी फिफ्टीन सितंबर 2000 में। Next question, who is the present CEO of e commerce company Alibaba? Right answer है इस क्वेश्चन का option number B Daniel Zhang. तो फ्रेंड्स डैनियल झांग जो हैं ये ई कॉमर्स कंपनी अलीबाबा के वर्तमान में सीईओ हैं। अगर वहीं बात करें इसकी एस्टेब्लिशमेंट की तो ये हुई थी फोर्थ अप्रैल 1999 में और फाउंडर कौन है इसके? जैक मा और इसका हेडक्वार्टर है हांगझू चीन में। ठीक है, नेक्स्ट है who has become the new CEO of National Intelligence Grid? Right answer है इस क्वेश्चन का option number C Piyush Goyal. Friends Piyush Goyal जो हैं ये राष्ट्रीय खुफिया ग्रिड के नए सीईओ हैं और इसकी बात करें एस्टेब्लिशमेंट की तो ये हुई थी 2009 में, हेडक्वार्टर्स इसके हैं न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट है who is the present CEO of multinational electronic goods manufacturer Sony? तो फ्रेंड्स राइट आंसर है इस क्वेश्चन का option number A Kenichiro Yoshida. Kenichiro Yoshida जो हैं ये सोनी के सीईओ हैं। अगर वहीं बात करें इसकी एस्टेब्लिशमेंट की तो ये हुई थी सेवन मई 1946 में और इसका हेडक्वार्टर है टोक्यो जापान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है who is the present CEO of multinational information technology company IBM? Right answer है इस क्वेश्चन का option number D Arvind Krishna. Friends Arvind Krishna जो हैं ये आईबीएम के सीईओ हैं। अगर वहीं बात करें आईबीएम की एस्टेब्लिशमेंट की तो ये हुई थी सिक्सटीन जून नाइनटीन इलेवन में। फाउंडर हैं इसके चार्ल्स रेनलेट फ्लिंट और हेडक्वार्टर है इसका न्यूयॉर्क यूएसए में। नेक्स्ट है who is the present CEO of multinational technology company Samsung? Right answer है इस क्वेश्चन का option number D All suitable. तो फ्रेंड्स किम ह्यून शुक, किम की नाम और कोहडोंग जिन जी तीनों ही वो हैं सीईओ हैं किसके? सैमसंग के। अगर हम बात करें सैमसंग के एस्टेब्लिशमेंट की तो ये हुई थी फर्स्ट मार्च 1938 में और इसके फाउंडर कौन हैं तो वो हैं ली ब्यूंग चुल और मुख्यालय है इसका सियोल में जो कि दक्षिण कोरिया में है। नेक्स्ट है who is the present CEO of multinational communication company Nokia? Right answer है इस क्वेश्चन का option number option number A Pekka Lundmark. तो फ्रेंड्स पेका लुंडमार्क जो हैं ये नोकिया के सीईओ हैं। अगर वहीं बात करें इसके एस्टेब्लिशमेंट की तो ये हुई थी 12 मई 1865 में। हेडक्वार्टर इसके हैं एस्पू फिनलैंड में। नेक्स्ट है who is the present CEO of multinational information technology company Infosys? Right answer है इस क्वेश्चन का option number D Salil Parekh. तो सलील पारेख जो हैं ये इन्फोसिस के सीईओ हैं। अगर वहीं बात करें इन्फोसिस की तो इसकी एस्टेब्लिशमेंट कब हुई थी? सेवन जुलाई 1981 में। फाउंडर हैं इसके एन आर नारायण मूर्ति और हेडक्वार्टर्स इसके कहाँ हैं? बेंगलोर में। तो फ्रेंड्स लास्ट क्वेश्चन कर रहे हैं हम इस वीडियो का। इसके बाद मैं आपसे लूँगी टू क्वेश्चन का टेस्ट, जिसका आंसर आपने मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है राइट करके। लास्ट क्वेश्चन है who is the present CEO of Unique Identification Authority of India? Right answer है इस क्वेश्चन का option number B Saurabh Garg. तो फ्रेंड्स जो सौरभ गर्ग हैं ये Unique Identification Authority of India के सीईओ हैं। अगर हम वही बात करें इनकी एस्टेब्लिशमेंट की तो ये हुई थी 28 जनवरी 2009 में और हेडक्वार्टर्स इसके कहाँ है? न्यू दिल्ली में। फ्रेंड्स इसी के साथ हमने अपनी आज की वीडियो कंप्लीट कर ली है। इसमें मैंने आपको इंपॉर्टेंट एक्स्ट्रा फैक्ट्स के बारे में भी बता दिया है जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल भी हैं। तो मैं आपसे लूँगी टू क्वेश्चन का टेस्ट, जिसका आंसर आपने मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है। फर्स्ट क्वेश्चन है टेस्ट का, who is the new CEO of YouTube? Four option है आपकी स्क्रीन के ऊपर, आंसर आपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। तो फ्रेंड्स ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपकी एग्जाम में आने के इसके काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं। इस वक्त आप जो हमारी वीडियो देख रहे हैं ये यूट्यूब ऐप पे ही देख रहे हैं, तो इसका आंसर आपने ज़रूर बताना है कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है टेस्ट का, who is the present CEO of Google? Four option है आपके पास, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो फ्रेंड्स ये तो थे टेस्ट के टू क्वेश्चन। मैं आपको एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगी। तो फ्रेंड्स जो हमारी Current Affairs की बुक है ईयरली वो लॉन्च हो चुकी है, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाली है आपके सभी अपकमिंग एग्जाम्स के लिए। आप इस बुक को ज़रूर बाय करें और अपनी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाएं। आप इस ई बुक को हमारी website W W W dot Ravi books P D F dot com से बाय कर सकते हैं, जहाँ फिर आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड करा दिया जाएगा, वहाँ से भी इस ई बुक को बाई कर कर सकते हैं। ये ई बुक काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहेगी आपके सभी अपकमिंग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए। और फ्रेंड्स यकीन मानिए इस ई बुक में आपको सभी टॉपिक्स Current Affairs के सभी टॉपिक्स एक बार में ही कवर हो जाएंगे। इस ई बुक को आप ज़रूर बाय करिए। तो फ्रेंड्स इसी के साथ हम अपनी आज की वीडियो कंप्लीट करते हैं। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and wish you all the very best.